एरवा उई एरवा उई।
वैष्णव जन तो तेणे कहिए जे पीड़ पराई जाने रे। नौ वर्ष का धनी साबरमती आश्रम में रहता है। उसने हट पकड़ ली है कि वो महात्मा गांधी के साथ दांडी यात्रा पर जाएगा। अंग्रेजों द्वारा लगाए गए नमक कर का विरोध करेगा। दांडी यात्रा की 75वीं जयंती पर लिखी गई एक दिलचस्प कहानी, Swatantrata ki ore. Original story Marching to Freedom by Subhadra Sen Gupta, illustrated by Tapas Guha. Hindi में अनुवाद किया है Manisha Chaudhry, प्रकाशित किया है Pratham Books ने और कहानी सुना रही है Asawari Doshi. ये कहानी Books That Speak पर 2 अक्टूबर यानी कि महात्मा गांधी जी की जयंती के अवसर पर हम लोग सुना रहे हैं और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारी Website पर जरूर आइएगा www.booksthatspeak.com। धनी को पता था कि आश्रम में कोई बड़ी योजना बन रही है, पर उसे कोई कुछ न बताता। वे सब समझते हैं कि मैं 9 साल का हूं इसलिए मैं बुद्धू हूं, पर मैं बुद्धू नहीं हूं, धनी मन ही मन बड़बड़ाया। धनी और उसके माता-पिता बड़ी खास जगह में रहते थे। अहमदाबाद के पास महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम में, जहां पूरे भारत से लोग रहने आते थे। गांधी जी की तरह वे सब भी भारत की स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे। जब वे आश्रम में ठहरते तो चरखों पर खादी का सूत काटते, भजन गाते और गांधी जी के व्याख्यान सुनते। साबरमती में सबको कोई ना कोई काम करना होता। खाना पकाना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, कुएं से पानी लाना, गाय और बकरियों का दूध दूहना और सब्जी उगाना। धनी का काम था बिन्नी की देखभाल करना। बिन्नी आश्रम की एक बकरी थी। धनी को अपना काम पसंद था क्योंकि बिन्नी उसकी सबसे अच्छी दोस्त थी। धनी को उससे बातें करना अच्छा लगता था। उस दिन सुबह धनी बिन्नी को हरी घास खिलाकर उसके बर्तन में पानी डालते हुए बोला, कोई बात जरूर है बिन्नी, वे सब गांधी जी के कमरे में बैठकर बातें करते हैं, कोई योजना बनाई जा रही है, मैं सब समझता हूं। बिन्नी ने घास चबाते हुए सर हिलाया जैसे कि वो धनी की बात समझ रही थी। धनी को भूख लगी। कूदते फांदती बिन्नी को लेकर वो रसोई घर की तरफ चला। उसकी मां चूल्हा फूंक रही थी और कमरे में धुआं भर रहा था। अम्मा, क्या गांधी जी कहीं जा रहे हैं? उसने पूछा। <coughs> <coughs> खांसते हुए माँ बोली, वे सब यात्रा पर जा रहे हैं। यात्रा? कहाँ जा रहे हैं? धनी ने सवाल किया। समुद्र के पास कही। अब सवाल पूछना बंद करो और जाओ यहाँ से धनी। अम्मा जरा गुस्से से बोली, पहले मुझे खाना पकाने दो। धनी सब्जी की क्यारियों की तरफ़ निकल गया, जहाँ बूढ़ा बिंदा आलू खोद रहा था। बिंदा चाचा, धनी उसके पास बैठ गया। आप भी यात्रा पर जा रहे हैं क्या? बिंदा ने सर हिलाकर मना किया। उसके कुछ बोलने से पहले धनी ने उतावला होकर पूछा, कौन जा रहे हैं? कहाँ जा रहे हैं? क्या हो रहा है? बिंदा ने खोदना रोक दिया और कहा, तुम्हारे सब सवालों के जवाब दूँगा, पर पहले इस मुई बकरी को बांधो, मेरा सारा पालक चबा रही है। धनी बिन्नी को खींच कर ले गया और पास के नींबू के पेड़ से बाँध दिया। फिर बिंदा ने उसे यात्रा के बारे में बताया। गांधी जी और उनके कुछ साथी गुजरात में पैदल चलते हुए दांडी नाम की जगह पर समुद्र के पास पहुँचेंगे। गांवों और शहरों से होते हुए पूरा महीना चलेंगे। दांडी पहुंचकर वे नमक बनाएँगे। नमक? धनी चौंक कर उठ बैठा। नमक क्यों बनाएँगे? वो तो किसी भी दुकान से खरीदा जा सकता है। हाँ, मुझे मालूम है। <laughs> बिंदासा, पर महात्मा जी की एक योजना है। ये तो तुम्हें पता ही है कि वो किसी बात के विरोध में ही यात्रा करते हैं या जुलूस निकालते हैं, है ना? हाँ बिल्कुल, मैं जानता हूँ वे ब्रिटिश सरकार के खिलाफ सत्याग्रह के जुलूस निकालते हैं, जिससे कि उनके खिलाफ लड़ सके और भारत स्वतंत्र हो जाए। पर नमक को लेकर विरोध क्यों कर रहे हैं? ये तो बेवकूफी की बात हुई ना। बिल्कुल बेवकूफी नहीं है धनी। क्या तुम्हें पता है कि हमें नमक पर कर देना पड़ता है? तो क्या? <laughs> धनी बुदबुदाया। नमक की जरूरत सभी को है। इसका मतलब ये है कि हर भारतवासी गरीब से गरीब भी ये कर देता है, बिंदा चाचा ने आगे समझाया। लेकिन ये तो सरासर नाइंसाफी है। धनी की आँखों में गुस्सा था। हाँ, ये नाइंसाफी है। यही नहीं, भारतीय लोगों को नमक बनाने की मनाही है। महात्मा जी ने ब्रिटिश सरकार को कर हटाने को कहा, पर उन्होंने ये बात ठुकरा दी। इसलिए उन्होंने निश्चय किया कि वे दांडी चलकर जाएँगे और समुद्र के पानी से नमक बनाएँगे। एक महीने तक पैदल चलेंगे? धनी सोचकर परेशान हो रहा था। गांधी जी तो थक जाएँगे, वे दांडी बस या ट्रेन से क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि यदि वे इस लंबी यात्रा पर दांडी तक पैदल जाएँगे तो ये खबर फैलेगी, अखबारों में फोटो छपेगी, रेडियो पर रिपोर्ट जाएगी और पूरी दुनिया के लोग ये जान जाएँगे कि हम अपनी स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे हैं और ब्रिटिश सरकार के लिए ये बड़ी शर्म की बात होगी।
हम्म, गांधी जी बड़े ही अकलमंद है, है ना? धनी की आंखें चमकी। हाँ, वो तो है ही। बिंदा की आंखों के आसपास हंसी की लकीरें खींच गई। उन्होंने वाइसरॉय को भी चिट्ठी लिखी है कि वो ऐसा करने जा रहे हैं। ब्रिटिश सरकार को पता ही नहीं कि उसकी क्या गत बनने वाली है। धनी उस झोपड़ी के पास पहुंचा जहां गांधी जी ठहरे थे। उसने खिड़की से झांक कर देखा। आश्रम के कई लोग गांधी जी से बातें कर रहे थे। धनी को सुनाई दिया कि वे दांडी पहुंचने का रास्ता तय कर रहे थे, जिस पर वे पैदल चलेंगे। अपने पिता को भी इनके बीच देखकर धनी खुश हो गया। दोपहर को जब आश्रम में थोड़ी शांति छाई, धनी अपने पिता को ढूंढने निकला। वो बैठकर चरखा चला रहे थे। पिताजी, क्या आप और अम्मा दांडी यात्रा पर जा रहे हैं? धनी ने सीधे काम की बात पूछी। मैं जा रहा हूं, तुम और अम्मा यही रहोगे। मैं आपके साथ आ रहा हूं। बेकार की बात मत करो धनी, तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे। आश्रम के नौजवान ही जा रहे हैं। मैं नौ साल का हूं और आपसे तेज दौड़ सकता हूं। धनी ने हट पकड़ ली। आप मुझे साथ आने से रोक नहीं सकते। धनी के पिता ने चरखा रोककर बड़े धीरज से समझाया, सिर्फ वे लोग जाएंगे जिन्हें महात्मा जी ने खुद चुना है। ठीक है, मैं उन्हीं से बात करूंगा, वो जरूर हाँ कहेंगे। धनी दृढ़ होकर बोला और वहां से चल दिया। गांधी जी बड़े व्यस्त रहते थे, उन्हें अकेले पकड़ पाना आसान नहीं था, पर धनी को वो समय मालूम था जब उन्हें बात सुनने का समय होगा। रोज सुबह वो आश्रम में पैदल घूमते थे। अगले दिन जैसे सूरज निकला, धनी बिस्तर छोड़कर गांधी जी को ढूंढने निकला। वे गौशाला में गायों को देख रहे थे। फिर वो सब्जी के बगीचे में मटर और बंद गोभी देखते हुए बिंदा से बात करने लगे। धनी और बिन्नी लगातार उनके पीछे पीछे चल रहे थे। अंत में गांधी जी अपनी झोपड़ी की ओर चले। बरामदे में चरखे के पास बैठकर उन्होंने धनी को पुकारा, यहां आओ बेटा। धनी दौड़कर उनके पास पहुंचा। बिन्नी भी साथ में कूदती हुई आई। तुम्हारा नाम क्या है बेटा? धनी गांधी जी। और ये तुम्हारी बकरी है? जी हाँ गांधी जी, मेरी दोस्त बिन्नी, जिसका दूध आप रोज सुबह पीते हैं। धनी गर्व से मुस्कुराया। मैं इसकी देखभाल करता हूँ। बहुत अच्छा, गांधी जी ने हाथ हिलाकर कहा। अब ये बताओ धनी कि तुम और बिन्नी सुबह से मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो? आ, मैं आपसे कुछ पूछना चाहता था। धनी थोड़ा घबराया।
क्या मैं आपके साथ दांडी आ सकता हूँ? हिम्मत करके उसने कह डाला। गांधी जी मुस्कुराए। तुम अभी छोटे हो बेटा, दांडी तो तीन सौ पचासी किलोमीटर दूर है, सिर्फ तुम्हारे पिता जैसे नौजवान ही मेरे साथ चल पाएंगे। पर आप तो नौजवान नहीं है ना, धनी बोला, आप नहीं थक जाएंगे? <laughs> मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ, गांधी जी ने कहा। मैं भी बहुत अच्छे से चलता हूँ, धनी भी अड़ गया। हाँ ठीक बात है, कुछ सोचकर गांधी जी बोले, मगर एक समस्या है, अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो बिन्नी को कौन देखेगा? इतना चलने के बाद मैं तो कमज़ोर हो जाऊंगा, इसलिए जब मैं वापस आऊंगा तो मुझे खूब सारा दूध पीना पड़ेगा जिससे कि मेरी ताकत लौट आए। हाँ ये बात तो ठीक है गांधी जी, बिन्नी तभी खाती है जब मैं उसे खिलाता हूँ। धनी ने प्यार से बिन्नी का सर सहलाया, और सिर्फ मैं जानता हूँ कि इसे क्या पसंद है। बिल्कुल सही, तो क्या तुम आश्रम में रहकर मेरे लिए बिन्नी की देखभाल करोगे? गांधी जी प्यार से बोले। जी गांधी जी करूंगा, धनी बोला, और बिन्नी और मैं आपका इंतजार करेंगे। बच्चों, यहाँ पे कहानी तो खत्म हुई। अब इतिहास के कुछ रोचक तथ्य। मार्च 1930 में महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार द्वारा लगाए नमक कर के विरोध में दांडी तक की यात्रा का नेतृत्व किया। गांधी जी और उनके अनुयायी गुजरात में 24 दिन तक पैदल चले। पूरे रास्ते उनका स्वागत फूलों और गीतों से हुआ। विश्व भर के अखबारों ने यात्रा पर खबरें छापी। दांडी में गांधी जी और उनके साथियों ने समुद्र तट से नमक उठाया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उनके गिरफ्तारी के बाद असहयोग आंदोलन शुरू हुआ और पूरे भारत में लोगों ने स्कूल, कॉलेज व दफ्तरों का बायकॉट किया। इस यात्रा में गांधी जी के साथ 78 स्वेच्छाकर्मियों यानी कि वॉलंटियर्स ने भी भाग लिया। उन्होंने 385 किलोमीटर की दूरी तय की। यात्रा 12 मार्च को शुरू होकर 5 अप्रैल 1930 को समाप्त हुई। सबसे कम उम्र का यात्री 16 वर्ष का था। सन 2005 में दांडी यात्रा की 75वीं जयंती थी।
आ, कहानी खत्म। मुझे और एक सुननी है, उसके बाद और एक। अच्छा अच्छा, आपको भी सुननी है ना और कहानियाँ? तो चलो मेरे साथ www.booksthatspeak.com पर। एरवाई एरवाई।